Hello friends, welcome back to the channel. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे 11 अप्रैल के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को। अगर आप इस वीडियो की PDF फाइल चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पर आपको PDF उपलब्ध करा दी जाती है। और अगर आप घर पर बैठकर अपने एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे Mobile App की मदद ले सकते हैं। यहाँ पर आपको फ्री स्टडी मटेरियल और साथ में प्रीमियम क्लासेस उपलब्ध कराई जाएंगी। तो लेक्चर स्टार्ट करने से पहले हम देखेंगे कल का व्यास प्रश्न सबसे पहले, जिसका उत्तर आप सभी को नीचे कमेंट बॉक्स में देना होता है। प्रश्न में आपसे पूछा क्या गया था, कौन सा गोल्फ टूर्नामेंट 1945 के बाद पहली बार रद्द किया गया है? तो इस गोल्फ टूर्नामेंट का नाम है ब्रिटिश ओपन। याद रखिएगा, इसे हम the open के नाम से भी जानते हैं, ये भी याद रखना है आपको। आगे मैं बताता हूँ कुछ फैक्ट इसके बारे में, यहाँ पर देख सकते हैं आप। कोरोना वायरस के कारण ब्रिटिश ओपन गोल्फ दूसरे विश्व युद्ध यानी 1945 के बाद पहली बार रद्द किया गया है। आपको पता होगा दूसरा विश्व युद्ध जो था वो 1945 में समाप्त हुआ था। यह टूर्नामेंट इंग्लैंड के केंट में जुलाई में होना था और अब यह कब होगा? 2021 में होगा। याद रखिए, दुनिया का सबसे पुराना गोल्फ टूर्नामेंट है ये और सबसे प्रतिष्ठित में से एक है। ब्रिटिश ओपन की शुरुआत 1860 में हुई थी और ब्रिटिश ओपन का दूसरा नाम the open tournament है। और गोल्फ के जो तीन अन्य मेजर टूर्नामेंट हैं वो कौन-कौन से हैं? एक है मास्टर्स टूर्नामेंट, दूसरा है यूएस पीजीए टूर्नामेंट और एक है यूएस ओपन टूर्नामेंट। सबको याद रखिए। और आपसे मैंने कल पूछा था सीआईएसएफ के बारे में, तो देख लीजिए सीआईएसएफ का लोगो है यहाँ पर। सीआईएसएफ को पूरा नाम होता है सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स, इसे हिंदी में हम केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल बोलते हैं। स्थापना हुआ था 10 मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर में, 1969 में। मुख्यालय नई दिल्ली में, महानिदेशक अभी राजेश रंजन। मोटो है इसका संरक्षण एवं सुरक्षा, इंग्लिश में अगर बात करें तो प्रोटेक्शन एंड सिक्योरिटी। याद रखिएगा, मंत्रालय इसके लिए कौन से मंत्रालय के अंतर्गत आता है ये? तो गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है। और अभी हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी, और अमित शाह जी की जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है वो गुजरात का गांधीनगर है, ये भी याद रखिएगा। और एक पूछा था मैंने हीराकुंड डैम के बारे में कि हीराकुंड डैम कौन से नदी पर है, तो हीराकुंड जो डैम है वो महानदी के ऊपर है, याद रखिएगा महानदी के ऊपर है और उड़ीसा में है, ये भी याद रखना है। और हीराकुंड जो डैम है वो भारत की सबसे लंबी डैम है, याद रखिएगा भारत की सबसे लंबी डैम है और विश्व की चौथी सबसे बड़ी डैम है, याद रखिएगा। आगे देखते हैं, आगे यहाँ पे मैंने कल द-, 1 से 10 या 11 मार्च तक के महत्वपूर्ण दिवस को कवर किया था। आज मैं 11 से 21 मार्च तक के महत्वपूर्ण दिवस को कवर करूंगा और अगले वीडियो में हम लोग 21 से 30 तक या 31 तक कवर कर लेंगे। उसके बाद मैं अप्रैल का ऐड करूंगा। तो देख लेते हैं एक से ग्यारह से 21 मार्च तक के महत्वपूर्ण दिवस। तो विश्व किडनी दिवस मनाया जाता है 12 मार्च को, विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है 15 मार्च को, राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस मनाया जाता है 16 मार्च को, वैश्विक रिसाइकलिंग दिवस मनाया जाता है 18 मार्च को, अंतर्राष्ट्रीय खुशहाली दिवस मनाया जाता है 20 मार्च को, याद रखिएगा। विश्व गोरैया दिवस 20 मार्च को मनाया जाता है। विश्व वन दिवस 21 मार्च को मनाया जाता है, जरूर याद रखिएगा। आपको यहाँ पर मेरे को क्या बताना है, जो विश्व गोरैया दिवस है और विश्व वन दिवस है, इन दोनों की थीम आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएंगे और कल जो है मैं इसका उत्तर आपको बता दूंगा। आगे एक बार रिवीजन कर लेते हैं अपने कल के प्रश्नों का। तो कल के प्रश्न हमारे क्या क्या थे देख लेते हैं। प्रतिवर्ष विश्व होम्योपैथी दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 10 अप्रैल को मनाया जाता है। 30 अप्रैल तक लॉकडाउन को बढ़ाने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? तो यह है ओडिशा। हाल ही में इराक के नए प्रधानमंत्री कौन बने? तो इनका नाम है मुस्तफा काधेमी। किस साल 2019 के लिए, किसे 2019 के लिए Wisden leading cricketer in the world का सम्मान मिला है? एक तो है बेन स्टोक्स जो कि इंग्लैंड के खिलाड़ी हैं और दूसरी है महिला एलिस पेरी, याद रखिएगा। एक पुरुष वर्ग के लिए मिला और एक महिला वर्ग के लिए मिला है। तो पुरुष वर्ग में मिला है बेन स्टोक्स को जो कि इंग्लैंड के लिए खेलते हैं, एलिस पेरी जो कि महिला क्रिकेटर हैं ऑस्ट्रेलिया की, तो दोनों को Wisden leading cricketer in the world घोषित किया गया है, याद रखिएगा। किस राज्य की पुलिस द्वारा रक्षा सर्व ऐप विकसित किया गया है? तो यह राज्य है छत्तीसगढ़। आगे देखते हैं, किस राज्य की सरकार ने कोविड नाइन्टीन से मुकाबला करने के लिए कोविड केयर ऐप लॉन्च किया है? तो इस राज्य का नाम है अरुणाचल प्रदेश। फॉर्ब्स द्वारा जारी अरबपतियों की सूची में दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं? तो यह है जेफ बेजोस, याद रखिएगा। दूसरे नंबर पर है बिल गेट्स और हमारे भारत के जो मुकेश अंबानी हैं वो सत्रहवें स्थान पर है, याद रखिएगा। भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस के नए एमडी एंड सीईओ कौन बने हैं? इनका नाम है पराग राजा। कौन सा देश वीपो के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय पेटेंट फाइलिंग दो हज़ार उन्नीस में शीर्ष पर आया है? तो नंबर वन पर आया चीन, नंबर टू पर आया अमेरिका और नंबर थ्री पर आया जापान, याद रखिएगा। ऑनर ब्लैकमैन का निधन हो गया, वह एक प्रसिद्ध क्या थी? तो एक अभिनेत्री थी, जरूर याद रखिए। आगे देखते हैं आज का करंट अफेयर्स। पहला प्रश्न है स्पोर्ट्स से रिलेटेड, इंडोर हॉकी विश्व कप दो हज़ार इक्कीस की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो ये बेल्जियम द्वारा किया जाएगा, याद रखिएगा। और जापान के टोक्यो में आपको पता है दो हज़ार इक्कीस में ओलंपिक होगा, दो हज़ार बीस में होने वाला था लेकिन अब इसे कब किया जाएगा? दो हज़ार इक्कीस में किया जाएगा, याद रखिएगा। आगे डिटेल्स कवर करते हैं। अगर बात करें एफ I H indoor hockey विश्व कप की दो हज़ार इक्कीस की, तो मेजबानी को इसके द्वारा किया जाएगा? ये बेल्जियम के द्वारा किया जाएगा, याद रखिएगा। यह इसका छठा संस्करण है। रॉयल बेल्जियम हॉकी संघ इस टूर्नामेंट की मेजबानी लेज प्रांत के काउंटी हॉल में करेगा और इसमें पुरुष और महिला वर्ग के दोनों टीमों से यहाँ पे बारह-बारह टीमें जो है हिस्सा लेंगी, याद रखिएगा। और इससे पहले जो दो हज़ार अठारह में जर्मनी के बर्लिन में जब ये हुआ था इंडोर विश्व कप खिताब, तो यहाँ पर ऑस्ट्रिया के पुरुष टीम ने यहाँ पे खिताब जीता था और जर्मनी की महिला टीम ने यहाँ पे खिताब जीता था, याद रखिएगा। इससे पहले दो हज़ार अठारह में जब जर्मनी के बर्लिन में इंडोर विश्व कप आयोजित हुआ था, तब ऑस्ट्रिया के पुरुष टीम ने यहाँ पे जीता था और जर्मनी की महिला टीम ने जीता था। और अभी आयोजित कहाँ पर हो रहा है? ये बेल्जियम में हो रहा है। तो बेल्जियम में देख लेते हैं यहाँ पर बेल्जियम को मैप में, बेल्जियम एक यूरोपीय कंट्री है, याद रखिएगा। यह है हमारा यूरोप कॉन्टिनेंट।
और यहाँ पर है बेल्जियम, यहाँ पे देख सकते हैं बेल्जियम के पड़ोसी देश है नीदरलैंड्स, यहाँ पर है, यहाँ पर है जर्मनी, याद रखिएगा। और यहाँ पे है फ्रांस, इसको भी याद रखना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं यूनाइटेड किंगडम है ये, जिसकी राजधानी लंदन है। और यूनाइटेड किंगडम और स्पेन या फ्रांस के बीच में, या फ्रांस है ना, यहाँ पे फ्रांस के बीच में इंग्लिश चैनल है, याद रखिएगा। यूके और फ्रांस के बीच में कौन सा चैनल है? English channel. बेल्जियम की राजधानी है ब्रुसेल्स, मुद्रा है यूरो, पीएम यहाँ के हैं सोफी विल्म्स। और नाटो का हेडक्वार्टर है बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में। और यूरोपियन यूनियन का जो मुख्यालय है वो भी ब्रुसेल्स में ही है। और मेरे को आप कमेंट बॉक्स में ये लिखकर बताइएगा कि अभी यूरोपियन यूनियन के कितने सदस्य हैं, याद रखिएगा ब्रेग्जिट के बाद अभी कितने सदस्य यूरोपियन यूनियन में हैं, ये बताना है आपको। आगे देखते हैं प्रश्न हमारा, हाल ही में किसके द्वारा ऑपरेशन शील्ड शुरू किया गया है? तो ये चलाया गया है दिल्ली सरकार के द्वारा, याद रख सकते हैं। और भारतीय सेना ने आपको पता होगा कुछ दिन पहले ही ऑपरेशन नमस्ते स्टार्ट किया है। और भारतीय वायुसेना जो है इसके द्वारा मालदीव के लिए ऑपरेशन संजीवनी चलाया गया था, ये भी याद रखिएगा। आगे देखते हैं ऑपरेशन शील्ड के बारे में क्या है। यहाँ पर देखिए, दिल्ली सरकार द्वारा राष्ट्रीय राजधानी में कोविड नाइन्टीन को फैलने से रोकने के लिए ऑपरेशन शील्ड की शुरुआत की गई है। इसके अंतर्गत कोरोना प्रभावित 21 इलाकों को पूर्ण रूप से पाबंदी लागू की गई है। शील्ड का पूरा नाम क्या है वो देख लेते हैं। एस से सीलिंग ऑफ एरिया यानी इलाकों को सील करने के लिए, हो एच से होम क्वारंटाइन मतलब घर में क्वारंटाइन रहने के लिए, आई से आइसोलेशन ऑफ इन्फेक्टेड पेशेंट संपर्क में आए लोगों को आइसोलेशन करने के लिए, ई से एसेंशियल सर्विसेज एंश्योर्ड मतलब जरूरी सेवाओं सुनिश्चित करना, एल से है लोकल सैनिटाइजेशन मतलब स्थानीय सैनिटाइजिंग करना, डी से है डोर टू डोर सर्वे, याद रखिएगा। आगे देखते हैं अगला प्रश्न है, हाल ही में किसके द्वारा वर्चुअल ब्रेल कीबोर्ड लॉन्च किया गया है? तो ये जो कीबोर्ड है ये गूगल के द्वारा लॉन्च किया गया है, याद रखिएगा। जो भी हमारे भाई बहन अंधेपन से ग्रसित होते हैं उनके लिए ये कीबोर्ड लॉन्च किया गया है। आगे देख लेते हैं, यहाँ पर देखिए गूगल ने कम दिखाई देने या अंधेपन से ग्रस्त एंड्रॉयड उपयोगकर्ताओं के लिए एक वर्चुअल ब्रेल कीबोर्ड लॉन्च करने की घोषणा की है। यह नया कीबोर्ड इन लोगों को बिना किसी अतिरिक्त हार्डवेयर के फोन पर टाइप करने में मदद करेगा। गूगल ने इस वर्चुअल ब्रेल कीबोर्ड को ब्रेल डेवलपर्स और यूजर्स के सहयोग से तैयार किया गया है। और विश्व ब्रेल दिवस मनाते हैं हम अपने अंधे भाई बहनों के लिए, जो ब्रेल लिपि है उसके लिए। तो ये कब मनाया जाता है? ये 4 जनवरी को मनाया जाता है, याद रखिएगा। गूगल के बारे में जान लेते हैं। स्थापना हुआ था उन्नीस सौ अंठानवे में। संस्थापक है इसके लैरी पेज और सर्गी ब्रिन। मुख्यालय इसका अमेरिका के कैलिफोर्निया में है और सीईओ जो है सुंदर पिचई हैं, याद रखिएगा। और अल्फाबेट जो इसकी पेरेंट कंपनी है उसके भी सीईओ जो है सुंदर पिचई ही हैं, ये भी याद रखिए।
आगे देखते हैं अगला प्रश्न, हाल ही में किस मंत्रालय द्वारा भारत पढ़े ऑनलाइन अभियान शुरू किया गया है? तो ये शुरू किया गया है मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा, याद रखिएगा। और मानव संसाधन विकास मंत्री हमारे कौन है? तो यह रमेश पोखरियाल जी, यहाँ पे तस्वीर देख सकते हैं। और रमेश पोखरियाल निशंक इनका पूरा नाम है और ये उत्तराखंड के पहले मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं, ये भी याद रखिएगा। और इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है हरिद्वार, याद रखिए। महिला एवं बाल विकास मंत्री अभी हमारे स्मृति ईरानी, जो कि उत्तर प्रदेश के अमेठी से सांसद हैं, याद रखिएगा। गृह मंत्रालय अभी हमारे मतलब गृह मंत्री अमित शाह जी हैं, जो कि गुजरात के गांधीनगर से सांसद हैं। और स्वास्थ्य मंत्रालय भी हमारे डॉक्टर हर्षवर्धन जी हैं, जो कि चांदनी चौक से सांसद हैं, याद रखिएगा। दिल्ली का जो चांदनी चौक है वहाँ से हर्षवर्धन जी जो है सांसद हैं, याद रखिए। आगे देखते हैं इसके बारे में। मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा भारत पढ़े ऑनलाइन अभियान शुरू किया गया है। इस अभियान के अंतर्गत उपलब्ध डिजिटल शिक्षा प्लेटफॉर्मों पर ऑनलाइन शिक्षा के समय आने वाली बाधाओं को दूर करने के लिए मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने देश के सभी क्षेत्रों के विशेषज्ञों को सीधे सुझाव या समाधान साझा करने के लिए आमंत्रित किया है, याद रखिए। आगे देखते हैं अगला प्रश्न है, किसके द्वारा the art of her deal the untold story of Melania Trump पुस्तक लिखी गई है? तो ये पुस्तक लिखी गई मैरी जॉर्डन के द्वारा, याद रखिएगा। आप अमेरिका के राष्ट्रपति जो डोनाल्ड ट्रंप उनको जानते होंगे, तो उन्हीं की पत्नी मेलानिया ट्रंप, याद रखिएगा, इन्हीं के ऊपर ये पुस्तक लिखी गई है। और ट्रंप और मेलानिया ट्रंप की बेटी हैं इवांका ट्रंप, याद रखिएगा। अभी हमने नमस्ते ट्रंप प्रोग्राम चलाया था गुजरात के सरदार वल्लभ भाई पटेल स्टेडियम में, तो वहाँ पे लोग सभी आए थे। आगे देख लेते हैं पुस्तक के बारे में, यहाँ देखिए, अमेरिकी रिपोर्टर मैरी जॉर्डन ने the art of her deal the untold story of Melania Trump नामक पुस्तक का लेखन किया है। मैरी जॉर्डन जो है ये पुलित्जर पुरस्कार भी जीत चुकी हैं, याद रखिएगा। जिन्होंने ये पुस्तक को लिखा है मैरी जॉर्डन ने, वो पुलित्जर पुरस्कार भी जीत चुकी हैं, याद रखिएगा। एंड इस पुस्तक का विमोचन जो है 16 जून 2020 में किया जाएगा। एंड यह पुस्तक व्हाइट हाउस की सबसे अधिक प्रभावशाली महिला मेलानिया ट्रंप के 100 साक्षात्कारों पर आधारित है, जिनका प्रभाव अधिकांश लोग महसूस करते हैं। आगे देखते हैं अगला प्रश्न, हाल ही में किस राज्य सरकार ने डॉक्टर और नर्सों के वेतन दोगुना करने की घोषणा की है? तो यह राज्य है हरियाणा। हरियाणा का फैक्ट्स हम आगे कवर करेंगे, पहले देख लेते हैं आप डिटेल्स। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कोरोना वायरस महामारी के खिलाफ जंग को मद्देनजर रखकर बड़ा कदम उठाया है। कोरोना संक्रमित लोगों का इलाज करने वाले डॉक्टरों, नर्स, पैरामेडिकल स्टाफ, चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी, एंबुलेंस चालक व परिचालक तथा टेस्टिंग लैब में कार्यरत स्टाफ जो है अब इनको डबल वेतन मिलेगा, याद रखिएगा। राज्य सरकार ने घोषणा की है कि जब तक कोरोना महामारी जो है, महामारी का प्रकोप रहेगा तब तक इन्हें डबल वेतन दिया जाता रहेगा। आगे देखते हैं हरियाणा के बारे में। यहाँ पे देख सकते हैं हरियाणा की लोकेशन रेड कलर का जो है हरियाणा। हरियाणा अपनी बाउंड्री शेयर करता है राजस्थान के साथ, यूपी के साथ, हिमाचल प्रदेश के साथ और यहाँ पर है पंजाब, याद रखिएगा। और नई दिल्ली जो हमारी यूनियन टेरिटरी है उसके साथ भी इसकी सीमा लगती है। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर, राज्यपाल है सत्यदेव नारायण आर्य, राजधानी है चंडीगढ़ और चंडीगढ़ जो पंजाब की भी राजधानी है और चंडीगढ़ केंद्र शासित प्रदेश भी है, याद रखिएगा। उन्नीस सौ छियासठ में राज्य बना था अठारहवां संविधान संशोधन की मदद से। लोक नृत्य है सवांग, सुल्तानपुर पक्षी विहार जो है हरियाणा में है, मस्तिष्क अनुसंधान केंद्र जो है हरियाणा के गुरुग्राम में है। सबसे कम लिंगानुपात वाला राज्य है हरियाणा, याद रखिएगा। और सर्वाधिक लिंगानुपात वाला राज्य कौन है? वो है केरल, इसको याद रखना है। पानीपत, सोनीपत, करनाल, कैथल जैसे ऐतिहासिक शहर जो है हरियाणा में है। आगे देखते हैं अगला प्रश्न। केंद्र सरकार ने बैंक बोर्ड ब्यूरो के वर्तमान सदस्यों का कार्यकाल कितने साल के लिए बढ़ा दिया है? तो केंद्र सरकार ने बैंक बोर्ड ऑफ ब्यूरो जो है, जो भी वर्तमान में सदस्य उनका कार्यकाल जो है दो साल के लिए बढ़ा दिया गया है। आगे देखते हैं, सरकारी बैंकों और वित्तीय संस्थानों के निदेशक मंडल स्तर के अधिकारियों के चयन में पारदर्शिता और पेशेवराना रुख बढ़ाने के उद्देश्य से यह निकाय बनाया गया है। और वित्त मंत्रालय ने वित्तीय सेवा विभाग ने हाल ही में एक अधिसूचना जारी कर यह जानकारी दी। इसके तहत इस बोर्ड के इस समय कार्यरत अंशकालिक चेयरमैन और सदस्यों की सेवा अवधि 11 अप्रैल से दो साल के लिए बढ़ा दी गई है। आगे देखते हैं अगला प्रश्न है, हाल ही में सीआरपीएफ शौर्य दिवस 2020 किस दिन मनाया गया? तो ये मनाया गया 9 अप्रैल को। याद रखिएगा, आगे हम सीआरपीएफ के बारे में भी जानेंगे, पहले देख लेते हैं यहाँ पे डिटेल्स क्यों मनाया जाता है शौर्य दिवस। तो केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल यानी सीआरपीएफ प्रत्येक वर्ष 9 अप्रैल को शौर्य दिवस मनाती है, याद रखिएगा। एंड इस वर्ष यानी 2020 में इसका पचपनवां शौर्य दिवस था, ये भी याद रखना है। 9 अप्रैल के ही दिन जो है 1965 में पाकिस्तानी सीमा से लगे हुए भारतीय क्षेत्र पर कब्जा करने के लिए पाकिस्तानी सेना ने डेजर्ट हॉक ऑपरेशन चलाया था और पाकिस्तान सीमा से लगे गुजरात के कच्छ केरन क्षेत्र में सरदार एवं टॉक पोस्टों पर सीआरपीएफ की द्वितीय वाहिनी की दो कंपनियां तैनात थीं। और सीआरपीएफ की एक इस टुकड़ी ने गुजरात में कच्छ केरन में सरदार पोस्ट पर बहादुरी से लड़ते हुए पाकिस्तानी ब्रिगेड के हमले को नाकाम किया था। और सीआरपीएफ के जवानों ने पाकिस्तान के चौंतीस सैनिकों को मारा था और चार को जीवित पकड़ा था। तो जो हमारे सीआरपीएफ के जवान हैं उनकी बहादुरी को याद रखने के लिए शौर्य दिवस मनाया जाता है और 9 अप्रैल को प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। आगे हम सीआरपीएफ के बारे में जान लेते हैं। यहाँ पर देखिए, इसका पूरा नाम है सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स। स्थापना होता है सत्ताईस जुलाई उन्नीस सौ उनचालीस में। मुख्यालय नई दिल्ली में। महानिदेशक है ए पी माहेश्वरी। मोटो है सेवा एवं निष्ठा।
इंग्लिश में बात करें तो सर्विस एंड लॉयल्टी। और मंत्री इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है अमित शाह जी, जो कि गृह मंत्री हैं, याद रखिएगा। तो आज का करंट अफेयर्स हमारा यहीं पे समाप्त होता है। अब आपके लिए अभ्यास प्रश्न है जिसका उत्तर आप सभी नीचे कमेंट बॉक्स में लिख कर देंगे। जितने भी लोग इस वीडियो को देखते हैं उत्तर जरूर दीजिएगा। हाल ही में किसे दो हज़ार उन्नीस के लिए Wisden leading cricketer in the world का सम्मान मिला है? तो ऑप्शन है Virat Kohli, Ben Stokes, Ellyse Perry और बी और सी दोनों। और इन जो भी खिलाड़ी है उनके देश का नाम लिखना है, देश के अभी प्रधानमंत्री कौन है वो लिखना है, और राज सॉरी हाँ राजधानी लिखिएगा और मुद्रा लिखिएगा। क्या लिखिएगा? देश के प्रधानमंत्री, राजधानी और मुद्रा, ये सभी लिखेंगे। और Wisden leading cricketer in the world पुरस्कार कब से दिया जा रहा है ये लिखना है आपको। तो आज का करंट अफेयर्स का लेक्चर हमारा यहीं पे समाप्त होता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching video, thank you so much.